दोस्तो आज मैं आप लोग के साथ फोटोक्रापी कॉंटेस्ट के इंफोर्मेशन शेयर करूँगी कॉंपिटिशन पेड है या फ्री है? क्या-क्या गाइडलाइन्स है? कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं? लास्ट डेट कब है? क्या-क्या एवर्ड्स मिलेंगे? वो सारे डीटिल्स आज के वीडियो में मैं शेयर करूँगी आप लोग के साथ अगर आप ये कॉंटेस्ट में पार्टिसिपेट करना चाते हैं तो पूरा वीडियो लास्ट तक देखिएगा जरूर तो चलिए without wasting any time वीडियो स्टार्ट करते हैं सुपब्स एक online talent hunt platform है where your skills are judged by professionals on that specific field ये organization ने The Great Indian Photography Contest organized किया है सबसे पहले बात करते हैं इस competition के guidelines के बारे में Photography Contest में एकी person photograph ले सकते हैं Photo original होना चाहिए पहले किसी भी organization में published कर चुके हैं इस तरीके का कोई भी photo नहीं चलेगा चाहिए वो print, digital या online publication में किसी भी platform में पहले published हुआ हो But self-published work in blogs on social media, etc. will be considered That means participants अपने ही photograph को अपने ही social media में published कर चुके हैं इस तरीके का कोई भी photo इस contest में पाटिसिपेट करने के लिए आप लोग send या upload कर सकते हैं ये contest इंडिया में रहने बाले हर एक participants के लिए open है चाहे वो professional artist हो, amateur या student हो कोई भी age के कोई भी male या female इस contest में पाटिसिपेट कर सकते हैं नेक्स्ट बात करते हैं photo send करने के लिए last date कब है वैसे तो participants 31st March 2021 रात के 12 बजने से पहले अपना entry send कर सकते हैं पर अधिकतर participants क्या करते हैं कि last date तक सोचते ही रहते हैं कि participant करू या ना करू और इसी वज़े से last date भी आ जाते हैं और website भी busy रहते हैं इसी traffic की बज़े से इसलिए सूपब्स organization ने भी announce कर दिया है कि कोई भी participants अगर participate करना चाहते हैं तो 15th March तक अपना entry send कर सकते हैं अब discuss करते हैं कि result कब announce होगा और कैसे पता चलेगा participants को तो दोस्तो इस competition कर result announce होगा 30th April 2021 को और competition में जो भी winners होंगे उनको mail या phone के थूँ inform कर दिया जाएगा और सूपब्स organization के official website और social media में भी winners का नाम announce कर दिया जाएगा next बात करते हैं कि competition के evaluation कैसे होगा और क्या-क्या criteria है first of all competition का judgment होगा सिर्फ आपके भेजे हुए photograph के उपर base करके अब discuss करते हैं competition में जो भी जितेंगे उनको क्या-क्या reverse मिलेंगी competition में जो भी winners होंगे उनको e-certificate and एक लाक रूपीज प्राइस मिलेंगी जो online banking के through आप लोगों को भेज दिया जाएगा runner आपको certificate और 5000 रूपीज प्राइस मिलेंगी जो भी photo superbs के official Instagram पे सबसे ज्यादा like मिलेंगे उन्हें 500 ट्रेन रूपीज cash प्राइस मिलेंगी और competition में participate करने बाले हर एक participants को e-certificate भी मिलेंगी इस competition का selected photo superbs के official website, facebook और Instagram पे पे आपलोड कर दिया जाएगा next discuss करते हैं जो भी participants इस contest में participate करना चाते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं description box में participation link sent कर दूँँगे या share कर दूँँगी सबसे पहले आप लोग link पे जाके click कीजिए click करने के बाद इस तरीके का एक window open हो जाएंगे अब आप लोग pay now button पे click करके पहले 190 rupees पे कीजिए उसके बाद automatic submission page open हो जाएंगे जहाँ पर आप अपना basic details और photo upload करके successfully इस competition में participate कर सकते हैं तो इसका मतलब the great Indian photography contest एक paid contest है I hope आज की इस वीडियो आपको बहुत ही ज्यादा interesting और helpful लगी हो तो दोस्तों आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे इसी तरह के और एक informative वीडियो को लेके तब तक के लिए thank you so much